नमस्ते दोस्तों, welcome back my channel latest news. तो latest news में आप सभी का स्वागत है। तो गाइस, जितने भी छात्रों ने UP scholarship 2021-22 के लिए फॉर्म अप्लाई कर लिया है, तो आज के वीडियो में हम सब जानने वाले हैं कि आप सब अपना scholarship का स्टेटस कैसे चेक कर पाएंगे। एंड बिल्कुल ऐसे चेक करें तुरंत अपने मोबाइल से अपना स्टेटस ऐसे देखें। कल से करेक्शन पोर्टल स्टार्ट हो जाएगा। जितने भी छात्रों की scholarship अभी तक नहीं आई है तो तुरंत से देखें। तो गाइस चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्टली आपको अपने गूगल पे आना है। गूगल पे आने के बाद आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है बेस्ट Rojogar डॉट कॉम। आपकी मैं, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ ऑफिशियल साइट। यहाँ पे, यहाँ पे आप देख पाएंगे, आपको यही सर्च कर लेना है, जैसा कि आप यहाँ पे साफ साफ देख पा रहे होंगे बेस्ट Rojogar डॉट कॉम। आपको यही सर्च कर लेना, मैं आपको स्क्रीन पे दिखा दे रहा हूँ यहाँ पे सर्च करके, ताकि आप सब सही से क्लिक करके जान पाओ। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है बेस्ट Rojogar डॉट कॉम, आपको यही सर्च कर लेना है। जैसे आप सर्च कर लेते हैं, यहाँ पे सर्च करने के बाद इसका यहाँ पे आपको ऑफिशियल साइट दिख जाएगा बेस्ट Rojogar डॉट कॉम। यहाँ पे आपको दिख रहा है ना, मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ, यहाँ पे आप देख पाएंगे बेस्ट Rojogar डॉट कॉम। तो सिंपल में गाइस आपको इसी पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं, आप सीधा इसकी ऑफिशियल साइट पे आ जाएंगे। आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, आपको यहाँ पे डेस्कटॉप मोड में ऑन कर लेने हैं। जैसे आप डेस्कटॉप मोड में ऑन कर लेते हो, ऑन करने के बाद आपको यहाँ पे स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आपको लाइव अपडेट, यहाँ पे आपको लाइव, लाइव अपडेट दिख रहा है ना। तो गाइस आपको लाइव अपडेट में आ जाना है। लाइव अपडेट में आएंगे, आपको यहाँ पे स्क्रॉल कर लेंगे ना, आपको यहाँ पे दिख जाएगा UP scholarship का स्टेटस। यहाँ पे आप देख पाएंगे ना, आपको मैं ब्रश से दिखा दूँ, यहाँ पे देखिए गाइस आप, मैं आपको सब कुछ बेसिकली बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा UP scholarship status 2021 एंड 2022। आपको इसी पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करते हैं कुछ एड्स आएंगे, आपको कैंसिल कर लेना है। कैंसिल कर लेने के बाद गाइस आपको मैं यहाँ पे दिखा दूँ, आप यहाँ पे स्क्रॉल कर लेना, यहाँ पे जो भी आपकी चीज़ें बताई जा रही हैं आप ध्यान से पढ़ लेना। एंड आपको यहाँ पे बताया भी गया है कि आप सब अपना स्टेटस कैसे चेक कर पाएंगे। तो गाइस मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे आप, यहाँ पे आपको लिंक दिख रहा होगा, यहाँ पे आपको पढ़ लेना ध्यान से, यहाँ से भी आप जान पाएंगे कि आपको कैसे चेक करना है। यहाँ पे आपको लिंक भी दिख रहा है गाइस, यहाँ पे लिंक आपको दिख जाएगा, लिंक आप मिल जाएगा। लिंक से यहाँ पे क्लिक करके आप अपना स्टेटस देख पाएंगे। जैसा कि आपको यहाँ पे बहुत सारे यहाँ पे हैं, जैसा कि आप जिस भी कैटेगरी का, कैटेगरी के स्टूडेंट हैं आपको वही सर्च करके यहाँ पे डाल के वही लिख आपको सर्च कर लेना है, आप यहाँ से अपना स्टेटस देख पाएंगे। एंड गाइस अब बात कर लेते हैं UP scholarship करेक्शन को लेकर क्या है अपडेट। तो गाइस कल के डेट में यूपी करेक्शन का पोर्टल ओपन होने वाला है, क्योंकि डीडब्ल्यूओ की तरफ से बहुत बड़ी खुशखबरी है। और आज मैंने सुबह वाले वीडियो में मैंने आपको बताया भी था कि चौदह तारीख से करेक्शन का पोर्टल स्टार्ट हो जाएगा, जो भी न्यूज़ मेरे को मिला था। तो गाइस आप कल से आपका करेक्शन का पोर्टल स्टार्ट होने वाला है। एंड आप अपना स्टेटस भी यहाँ से देख पाएंगे कल से या परसों से, एंड आपका करेक्शन भी कल से हो जाएगा। अब अब मेन बात बचता है कि छात्र की सॉरी अब मेन बात ये बच रहा है कि जिन छात्रों का scholarship नहीं आया तो उनकी scholarship कब तक आ जाएगी। तो फर्स्टली गाइस देखिए, बहुत से छात्रों की scholarship भेजी गई है, बट बहुत से छात्र बोल रहे हैं कि सर मेरे को अभी तक scholarship नहीं मिला है। तो फर्स्टली मैं आपको कुछ एडवाइस देने वाला हूं कि अगर आपको scholarship का अभी लाभ नहीं मिल पाया है तो आप पहले ये काम कर लेना। मान लीजिए इस बार क्या हुआ है कि UP scholarship का जो भी बेनिफिशरी आपको भेजा गया है, आपके आधार कार्ड के थ्रू भेजा गया है, तो प्लीज़ आप तुरंत से अपना जो भी जी आपका आधार कार्ड जिस जिस बैंक से बैंक में लिंक था आपको तुरंत से चेक कर लेना, सारे बैंक चेक कर लेने हैं। साथ किसी ना किसी में किसी ना किसी में बैंक में आपका scholarship का फंड पहुंच गया रहेगा। क्योंकि बहुत से छात्र ऐसे बोल रहे थे कि सर मेरा scholarship के लिए, सॉरी, बहुत से छात्र बोल रहे थे कि सर मैं scholarship के लिए मैंने अपना ये वाला अकाउंट दिया था, बट दूसरे अकाउंट में मेरा scholarship का पैसा आया था। तो आप सभी ऐसा काम कर सकते हो। एंड जितने भी छात्रों की scholarship नहीं आई है, मैंने आपको डे वन से बोल के रखा है कि तीसरे फेज़ की scholarship 28 दिसंबर से आने वाली है, तो 28 दिसंबर तक वेट कर लेना। नहीं तो आप सब अपना दूसरा, अगर आपके पास 2-3 बैंक अकाउंट हैं, एक ही आधार नंबर लिंक है, तो आप वो सारे बैंक चेक कर लेना। एंड गाइस अपना आप स्टेटस भी यहाँ से देख पाएंगे, अपना करेक्शन भी कर पाएंगे। तो फटाफट से इतना काम कर लेना। अगर गाइस आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि इसके रिगार्डिंग कोई छोटी बड़ी अपडेट आए मैं आप सबको अपडेट करा सकूं। And bye bye, take care. फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको UP scholarship का लाभ लेना है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर लें। बाय।